ड्रामा की शुरुआत होते ही हम फीमेल लीड वैनमैन को देखते हैं। ये इस वक्त एक शो में काम कर रही होती है और यहाँ इसे स्क्रिप्ट दी जाती है, लेकिन तभी यहाँ पर एक पॉपुलर एक्ट्रेस आती है जो कि आकर वैनमैन से स्क्रिप्ट छीन लेती है और उसके ऊपर बिना मतलब का गुस्सा करने लग जाती है। इसका नाम था लियोन। इन दोनों ने साथ में एक्टिंग ट्रेनिंग किया हुआ होता है, लेकिन लियोन थोड़ा ज्यादा फेमस थी, इसके पास पॉपुलैरिटी और फेम था, इसी वजह से इसके अंदर काफी ज्यादा ईगो होता है। जब इसे पता चलता है कि वैनमैन एक पॉपुलर एक्टर के साथ काम करने वाली है तो फिर इसने अपने कॉन्टैक्ट का यूज करके इस शो में पार्टिसिपेट कर लिया। एंड then वैनमैन को आकर धमकी देती है इस शो को छोड़ने के लिए, लेकिन वैनमैन मना करती है तो फिर लियोन उसे थप्पड़ भी मारती है। लेकिन वैनमैन कुछ ज्यादा ही भोली होती है, इसीलिए उसे कुछ नहीं कह पाती। लेकिन वैनमैन की ट्विन सिस्टर बड़ी चालाक होती है और लिविन जब उसे बुली कर रही होती है तो उसकी ट्विन सिस्टर ऐसा वीडियो बना लेती है। इन दोनों को देखकर लियोन एकदम से शॉक्ड हो जाती है कि फ्रेंड उन्हें बताती है उनके ट्विंस होने के बारे में। यहाँ लिन काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग और अपने लिए फाइट बैक करने वाली लड़की होती है। लिन सबसे पहले उससे शो की स्क्रिप्ट छीनती है और वार्निंग देते हुए कहती है कि आज मैं अपनी बहन की वजह से तुझे छोड़ रही हूँ, वरना इस वीडियो के साथ साथ तुम्हारी भी बैंड बजा देती। ऐसा सब कुछ देखकर लियोन को यहाँ से जाना पड़ जाता है। इसके बाद एक फोटो शूट होने वाली होती है। लियोन वैन वैन को धमकी देकर जाती है कि फोटो शूट में वो रेड ड्रेस पहन कर नहीं आएगी और वैन वैन भी डर कर हाँ कर देती है, लेकिन लिन को तो उसे मजा चखाना होता है, इसीलिए वो अपनी बहन की जगह पर वो रेड ड्रेस पहन कर चली जाती है। उसे देखकर लियोन काफी ज्यादा जेलस फील करती है, पिंच करने वाली होती है, लेकिन लिन भी कम चालाक नहीं है और वो उल्टा उसे मजा चखाती है। लिन काफी खूबसूरत लग रही होती है, इसीलिए फोटोग्राफर उसे सोफे पर बैठा कर लियोन को पीछे खड़ा करके फोटो क्लिक कराता है। इस वजह से लिन उसके काफी मजे लेती है। एक तरफ हम देखते हैं कि वैनमैन को कोई सीढ़ियों से धक्का देता है, इस वजह से वैनमैन को बहुत ही ज्यादा चोट आती है। इस बंदे ने कैप पहना हुआ होता है, इसीलिए उसका फेस हम नहीं देख पाते और वैनमैन को हॉस्पिटल लेकर आया जाता है। वैनमैन की बहन लिन यहाँ पर उसे देखने के लिए आई हुई होती है, लेकिन उसके दोस्त उसे समझाती है कि वैनमैन ने कॉन्ट्रैक्ट साइन करा था, लेकिन अब उसकी जगह पर तुम्हें जाकर शूट करना होगा, नहीं तो बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है और वैनमैन का नाम भी खराब हो सकता है। तो अब इसकी जगह पर वैनमैन की बहन लिन जाकर शूट करवाएगी। एक तरफ लियोन जो कि फिर से अपने सोर्स का इस्तेमाल करके उसे शो से बाहर निकलवाने की कोशिश करती है, इसीलिए असिस्टेंट डायरेक्टर आकर इन्हें बताता है मेल एक्टर के साथ वैनमैन को शूट करना है, उन्होंने इनके साथ शूट करने के लिए मना कर दिया है, इसीलिए वैनमैन को सिर्फ बैकग्राउंड में ही शूट करना होगा। ये सब सुनकर लिन समझ जाती है कि ये सब तो लियोन का ही करा धरा है, लेकिन वो अपनी बहन का करियर इतनी आसानी से कैसे खत्म होने दे सकती है। और यहाँ पर अब वो कुछ प्लानिंग वगैरह करने लगती है। नेक्स्ट सीन में हम इस ड्रामा के मेल एक्टर से मिलते हैं और ये एच डब्ल्यू ग्रुप का प्रेसिडेंट है और इनका नाम है मिस्टर लूशन। तरफ हम लिन को देखते हैं जिसने ये प्लान बनाया होता है कि वो लूमो मेल एक्टर को मनाएगी ताकि वो लिन के साथ शो में एज अ कपल काम कर सके। यहाँ पर इसने कपल कॉन्ट्रैक्ट भी बनाया था जिसके लिए वो उसे वन लाख युआन भी पे करने के लिए रेडी है ताकि वो उसके साथ फेक कपल बनकर काम कर सके। अब ये कॉन्ट्रैक्ट लेकर लूमो के रूम में आती है, लेकिन ये रूम तो लूशन का होता है। लूशन फेस टर्न करके खड़ा होता है, जिस वजह से ये उसका फेस ठीक से नहीं देख पाती। लिन आते ही उसे अपने कॉन्ट्रैक्ट के बारे में बताने लग जाती है। सब कुछ समझाने के बाद जब वो उसे बताती है कि वो उसे वन लाख युआन पे करेगी, ये सुनकर वो पीछे मुड़ता है और कहता है कि सिर्फ वन लाख युआन। लिन तो उसे देखकर हैरान हो जाती है क्योंकि ये कोई और नहीं बल्कि वही लड़का होता है जिसे लिन ने हाई स्कूल के टाइम पर प्रपोज किया हुआ होता है, लेकिन लूशन ने उसे बिना कोई जवाब दिए रिजेक्ट कर दिया होता है। अब तो वो उसे देखती ही रह जाती है। लूशन कहता है कि मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि हम पहले भी मिल चुके हैं। ऐसा सुनकर ये अपना फेस छुपा कर यहाँ से भाग जाती है। जाते हुए हमें पता चलता है कि ये तो रूम नंबर आठ सौ छह था जिसका सिक्स उलट कर नाइन हो गया था। और तभी यहाँ पर लूशन का भाई आता है, लेकिन लूशन का पूरा ध्यान उस कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर होता है। लिन भाग कर अपने फ्रेंड्स के पास आते हुए कहती है कि मुझसे ये सब नहीं होने वाला क्योंकि यहाँ पर मुझे लूशन मिल गया है। और अब ये इसे अपने हाई स्कूल की हिस्ट्री बताती है कि वैनमैन की ट्रेनिंग पर जाने के बाद लूशन उनके हाई स्कूल में ट्रांसफर हुआ था और लिन को उस पर क्रश था। स्कूल टाइम में वो उसे लव लेटर देकर अपनी फीलिंग्स कन्फेस करती है, लेकिन उसने अपने कदम पीछे कर लिए थे और लिन समझ गई थी कि ये मुझे मना कर रहा है, इसीलिए वो लव लेटर नीचे फेंक कर उसे एक किस देकर भाग जाती है। ये किस के बाद तो वो और भी ज्यादा एम्बेरस फील करने लगती है। ये बेचारी सोच सोच कर परेशान हो रही होती है कि लूशन मेरे बारे में पता नहीं क्या क्या सोच रहा होगा। और ये इस सिचुएशन को हैंडल करने के लिए जितने भी स्कूल में लड़के थे वो सभी को पेपर फोल्ड करके देती है और हग भी करती है, लेकिन लूशन ने तो स्कूल ही छोड़ दिया होता है और लिन का पहला प्यार जा चुका होता है। लेकिन अब उसे दोबारा देखकर वो काफी ज्यादा एम्बैरेसिंग फील कर रही होती है। अब ये यहाँ से निकल नहीं जा रही थी, लेकिन तभी उसे डायरेक्टर बुलाने के लिए आते हैं और इस शूट में उसे रोकर थोड़ा एक्टिंग करना होता है क्योंकि उसे अपना डेटिंग पार्टनर नहीं मिलने वाला। तो लिन चली जाती है। उसे जैसा समझाया गया था वो थोड़ा रोते हुए सैड होने का एक्टिंग करती है, लेकिन तभी लूशन एंट्री मारता है और कहता है कि मैं वैनमैन का पार्टनर बनूंगा। अब जबकि वो प्रोड्यूसर था तो उसकी बात कोई टाल नहीं सकता। लिन तो उसे देखकर शॉक्ड ही रह जाती है, लेकिन जो लूशन होता है उसे अपने करीब करते हुए कहता है कि क्या तुम मुझे इतनी जल्दी भूल गई, तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट लवर बनने के लिए मैं तैयार हूँ। और ऐसा कहकर वो उसे अपने करीब कर लेता है। डायरेक्टर तो उन दोनों को मेन कपल ही बना देते हैं, जिस वजह से लिन काफी ज्यादा खुश होती है। लेकिन तभी लूशन कहता है ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है, मेरे करीब आने के लिए तुम्हें एक्स्ट्रा पे करने होंगे। लिन तो उससे बोलने लगती है थोड़ा सस्ते में मान जाओ, लेकिन वो तो प्राइस और बढ़ाए जा रहा था। वो कहती है तुम तो कंपनी के मालिक हो, लेकिन तुम्हें मेरे इतने पैसों की क्या जरूरत है। लूशन कहता है फिर तो तुम अपना कपल वाला ड्रामा भूल ही जाओ, इसीलिए वो उसे एक्स्ट्रा पे करने के लिए मान जाती है। आखिर लूशन बड़ा कंजूस निकलता है। इनका अगला टास्क एक कैंप पर होने वाला होता है, इसीलिए ये लोग वहाँ जाने लगते हैं। नेक्स्ट सीन में हम वैन वैन को देखते हैं जो कि अब कोमा में चली गई थी, जिसकी देखभाल करने के लिए लिन की फ्रेंड की एक और कॉमन फ्रेंड थी। नेक्स्ट सीन में हम इधर देखते हैं यहाँ तीनों फ्रेंड्स को एक दूसरे को अपनी केयरिंग दिखानी थी और साथ ही साथ अपना रोमांटिक साइड भी दिखाना था, जिसमें लियोन लिन को दिखाते हुए अपने पार्टनर के बिना मतलब की केयर करने लग जाती है। लिन भी उसे देखकर लूशन की केयर करने लग जाती है, लेकिन लियोन बड़ी चालाक हो और वो अपने पार्टनर के गाल पर किस कर देती है, जो कि लिन नहीं कर सकती। इसी वजह से लिन सैड हो जाती है। लियोन कहता है क्या ये तुम टास्क जीतना चाहती हो? तो लिन कहती है हाँ बिल्कुल। और ऐसा कहने के बाद लियोन उसे फटाक से किस करने लग जाता है।
सभी के सभी यहाँ पर हैरान हो जाते हैं और इस तरह से ये लोग ये टास्क भी जीत जाते हैं। लिन तो फुल ब्लश करने लग जाती है। लूशन कहता है कि इस किस के लिए तुम्हें टेन थाउजेंड युआन एक्स्ट्रा पे करना होगा। बाहर आकर लिन की दोस्त काफी ज्यादा शॉक्ड होती है और वो लिन से सवाल करती है कि ये सब हो क्या रहा है। लिन उसे सारी चीजें अच्छे से समझाती कि दरअसल हमारे बीच क्या चल रहा है। मैं अपनी पूरी मेहनत से उसे one lakh twenty thousand yuan पे कर रही हूँ और इस कॉन्ट्रैक्ट की वजह से मेरे वो पैसे भी खत्म हो जाएंगे जो कि मैं बहुत टाइम से सेविंग करके रखा था मैंने। और तो और ऊपर से ये लूशन मुझसे एक्स्ट्रा पैसे भी लूट रहा है। फ्रेंड कहती है कि अरे थोड़ा एडजस्ट कर लेना, क्योंकि अगर वो तुम्हारा पार्टनर रहा तो पक्का तुम ये शो जीत जाओगी और तो और शूटिंग के बाद तुम्हें बहुत सारे पैसे मिलेंगे जिससे सारा कुछ कवर अप हो जाएगा। वेल, इसके बाद ये लोग अगले शूटिंग स्पॉट पर पहुंचते हैं जहां लूशन लिन को कार से छोड़ने के लिए जाता है। लिन यहाँ पर काफी ज्यादा एम्बैरेसिंग फील कर रही होती है, लेकिन लूशन बार बार घूम फिर कर उसके करीब आ रहा था। ये दोनों हर जगह काफी ज्यादा छा गए थे और न्यूज पर भी इनकी केमिस्ट्री के बारे में ही बातचीत करी जा रही होती है। इन सब की वजह से लियोन काफी ज्यादा जेलस फील करती है। इसी वजह से वो लिन की इमेज खराब कराने के लिए अपनी एक महंगी ज्वेलरी लिन के पर्स में डलवा देती है एंड then वह नाटक शुरू करती है कि मेरी ज्वेलरी चोरी हो गई। उसकी हरकतें देखकर लिन सारा कुछ समझ जाती है और कहती है कि अच्छी कोशिश है मुझे फंसाने की, लेकिन ये टेक्निक काफी पुरानी हो चुकी है। ये कहकर वो अपने पर्स से उसकी ज्वेलरी निकाल कर नीचे फेंक कर उसे देती है। एंड then Leone कहती है कि तुम्हारी फेंकने की वजह से मेरी ये ज्वेलरी टूट गई और इसीलिए उसे सेवेंटी थाउजेंड युआन उसे पे करना होगा, लेकिन असल में उसकी ज्वेलरी पहले से ही टूटी हुई होती है, लेकिन लिन उसे ये प्रूव नहीं कर सकती थी। एंड then वहाँ पर लूशन आ जाता है जो आकर ये प्रूव कर देता है कि ज्वेलरी तो पहले से ही टूटी हुई थी और लिन कुछ ज्यादा ही भाव खा रही थी। जाते हुए वो टेबल से टकराती है जिस वजह से कॉफी गिर जाती है। लूशन जानबूझकर अपना सूट खराब कर लेता है एंड इसका इल्जाम ये लियोन पर डालते हुए कहता है कि तुम्हें डेढ़ लाख युआन मेरे सूट के लिए पे करना होगा। कहता है कि चलो अभी नहीं करना तो बाद में कर देना, लेकिन ये जो सेवेंटी थाउजेंड युआन तुम जो मांग रही हो ये उसमें से माइनस कर लेना और बाकी जो बचेगा वो मुझे पे कर देना। और लियोन को बेचारी को ऐसा ही करना पड़ता है, दूसरे के लिए गड्ढा खोद कर उसी में गिर जाती है। इन सब की वजह से लिन काफी ज्यादा खुश होती है। लूशन लिन से कहता है तुम्हें क्या लगा कि मैं ये सारा पैसा तुम्हें दे रहा हूँ, ये कहकर उसे पैसे वापस करने के लिए कहता है, जिसके बाद लिन को वो पैसे ट्रांसफर करने पड़ते हैं। यहाँ पर लूशन अपनी तरफ से वो फेक कपल कॉन्ट्रैक्ट भी लेकर आया हुआ था जिस पर दोनों लोग साइन करते हैं। इसके बाद लिन अपनी फ्रेंड को आज जो भी हुआ वो सारा कुछ बताने लगती है। वेनमैन की तबीयत की बात करते हुए फ्रेंड उसे कहती है कि अच्छा हुआ कि किसी को तुम पर शक नहीं हुआ कि तुम वेनमैन नहीं बल्कि लिन हो। ये बात रिकॉर्ड होकर लूशन के फोन पर चली जाती है। ये लोग हड़बड़ा जाती हैं कि अगर लूशन ने ये मैसेज देख लिया तो फिर बवाल खड़ा हो जाएगा और ये लोग मैसेज डिलीट करने जा ही रही होती हैं कि तभी फोन स्विच ऑफ हो जाता है और तो लिन की हालत खराब ही हो जाती है कि कहीं वो मैसेज ना देख ले। एंड then वो फटाफट से लूशन के कमरे में आती है। वो देखती है कि लूशन नहा रहा है, इसका मतलब कि उसने मैसेज नहीं पढ़ा है। एंड then ये इसे यहाँ पर डिस्ट्रैक्ट करने लग जाती है ये कहकर कि मेरा फोन डिस्चार्ज हो गया है।
मुझे तुम्हारे फोन की जरूरत है, थोड़ी देर के लिए अपना फोन दे दो। लेकिन तभी कुछ लोग यहाँ से गुजर रहे होते हैं और लूशन इसे कमरे में खींच कर कहता है, किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि तुम यहाँ आई हुई हो, नहीं तो न जाने और कितनी अफवाहें हमारे बारे में उड़ने लगेंगी। फोन लेने के लिए अंदर जाती है, लेकिन लूशन इसके पीछे पीछे आता है। ये लूशन से फोन छीनने के चक्कर में उसके ऊपर ही गिर जाती है। फोन लेने के चक्कर में ये लूशन के और ज्यादा करीब आए जा रही होती है, जिस वजह से लूशन काफी ज्यादा नर्वस फील कर रहा होता है। तभी यहाँ पर लूशन का भाई आता है, जिस वजह से लूशन लिन को ब्लैंकेट में छुपा देता है और फोन नीचे गिर जाता है। लूशन का भाई लूशन से कहता है, लूशन का भाई पूछ रहा होता है कि अचानक से शो में पार्टिसिपेट करने का रीजन क्या है, लेकिन तभी लूशन का भाई टेबल पर रखा हुआ कॉन्ट्रैक्ट कपल वाला कॉन्ट्रैक्ट देख लेता है एंड भाई से इस कॉन्ट्रैक्ट के बारे में पूछने लग जाता है। साथ ही साथ में इससे ये भी पूछता है कि आप तो स्कूल टाइम में एक लड़की को पसंद किया करते थे, शायद उसका नाम वेनमैन था, लेकिन वो उसे इसके आगे कुछ भी कहने से रोक लेता है। यहाँ से हमें ये पता चलता है कि लूशन को वेनमैन और लिन दोनों ट्विंस है, इसके बारे में मालूम नहीं होता है और ना ही उसके हाई स्कूल में किसी को ये बात मालूम था। लूशन भी लिन को लाइक करता था, लेकिन स्कूल टाइम में इन दोनों का क्या सीन था ये तो आगे ही पता चलेगा। लूशन का भाई जा ही रहा होता है तो वेनमैन फोन उठाने के चक्कर में नीचे गिर जाती है, जिसमें से वो मैसेज डिलीट तो कर देती है, लेकिन लूशन का भाई भी उसे देख लेता है। ये देखकर सभी लोग शॉक्ड रह जाते हैं। वो पूछता भी है क्या तुम दोनों अभी से साथ रहने लगे हो। इससे पहले कि वो और सवाल करता, लिन फटाफट से वहाँ से भाग जाती है। रात में उसे नाइटमेयर्स आते हैं कि बारिश की रात स्कूल से आते वक्त तो उस पर किसी बंदे ने किडनैप कर लिया होता है। उसकी फ्रेंड कमरे में आती है तो उसे पैनिक करता हुआ देखकर उससे पूछती है तो लिन उसे बताती है, स्कूल के टाइम पर मैंने एक क्रिमिनल के खिलाफ गवाही दी थी, इसीलिए वो क्रिमिनल जेल से छूटने के बाद मेरे पीछे पड़ गया। मैंने बताती है कि वेनमैन के इलाज में और भी पैसे लगने वाले हैं, तो लिन उसे अपनी सारी सेविंग्स दे देती है और वेनमैन का अच्छे से ख्याल रखने के लिए कहती है। वेल, लिन को अभी फिलहाल के लिए शूट पर जाना होता है, लेकिन वो यहाँ पर काफी सारी गड़बड़ कर रही होती है क्योंकि वो तो एक प्रोफेशनल एक्ट्रेस नहीं है, इसीलिए उन्हें एक एड शूट काफी दफा करना पड़ता है। इसीलिए लियोन लिन को काफी ज्यादा सुनाती है। लिन कहती है ये प्रोडक्ट सही नहीं है, इसका टेस्ट काफी ज्यादा खराब है। ये सारी बातें लियोन ने रिकॉर्ड कर लिया था और अपनी असिस्टेंट के हेल्प से वो सभी को ये बातें सुना देती है, जिसके बाद प्रोडक्ट वाले तो काफी ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं, इसीलिए वो लोग उसे सबके सामने माफी मांगने के लिए भी कहते हैं एंड इसे एड से निकल जाने के लिए भी कह देते हैं। लेकिन लूशन वहाँ आता है और लिन को सपोर्ट करते हुए कहता है कि उसके प्रोडक्ट में बहुत ज्यादा गड़बड़ी है, इसीलिए वो लोग उसे अपने शो में यूज नहीं करना चाहते हैं। वो कोलैबोरेशन ही कैंसिल करवा देता है। लिन उसे thank you कहती है उसे बचाने के लिए। यहाँ पर वो उससे रिक्वेस्ट करती है कि अगर मैं वन लाख युआन तुम्हें इंस्टॉलमेंट में दे सकूँ तो कैसा रहेगा। लूशन उसे इस चीज के लिए मना तो नहीं करता। ये इसे कहती है कि कल दूसरा पार्टनर चूज करना है, अगर तुम चाहो तो दूसरा पार्टनर चूज कर सकते हो। लूशन कहता है कि मैंने कब कहा कि मुझे अपना पार्टनर चेंज करना है। ये कहती है क्या तुम सच में पार्टनर चेंज नहीं करना चाहते?
कहता है कि नहीं तो मुझे तो बिल्कुल भी नहीं चेंज करना। ये तो ये भी कहता है कि मैं हमारे कॉन्ट्रैक्ट को आगे भी बढ़ा सकता हूँ। पहले लिन उसे कुछ जवाब देती कि लियोन उससे बात करने के लिए उसे बुला लेती है और लियोन लिन को ऑफर देती है कि मैं तुम्हें वन मिलियन युआन पे करूंगी, सिर्फ अगले दिन लूशन के साथ एक्ट नहीं करना है बल्कि किसी और पार्टनर को चूज करना है। ये सोचती है इतने पैसे से मेरी बहन का भी इलाज हो जाएगा और मैं वेटरनरी क्लिनिक भी खोल सकूंगी, इसीलिए ये इस कॉन्ट्रैक्ट के लिए राजी हो जाती है। अगले दिन वो अपना दूसरा पार्टनर चूज करती है और लूशन को लियोन के साथ पेयर अप करना पड़ जाता है। इस वजह से वो बिल्कुल भी खुश नहीं था। वो आगे शूट भी नहीं करना चाहता था। उसने इस शो में सिर्फ पार्टिसिपेट भी सिर्फ लेने की वजह से किया हुआ होता है। और यहाँ से हमें ये पता चलता है कि स्कूल टाइम में लूशन काफी इंट्रोवर्ट टाइप का था और वो लिन को लाइक करता था, लेकिन आज तक उसे कभी बताया नहीं। लेकिन जब लिन ने उसे अपनी फीलिंग कन्फेस करी तो वो थोड़ा ज्यादा नर्वस हो गया था, इसीलिए वो उसे कोई जवाब ही नहीं दे पाया। इसी वजह से इन्हें मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी एंड then उसने उसे रिजेक्ट कर दिया। प्रेजेंट में लूशन अपने भाई से कहता है कि अब ये अब्रॉड वापस जा रहा है, तो लोफोन इसका ब्रदर कहता है कि अगर आप चले गए तो लिन को कोई और ले जाएगा, तो फिर बाद में पछताना मत। ये सुनकर लूशन रुक जाता है। एक तरफ लिन पैसों के बारे में मैन को बता रही होती है, उन्हें इसे फाइव लाख की वॉन पे करा है। पैसों की वजह से ये दोनों काफी ज्यादा खुश होती है। हम देखते हैं कि जियांग को शो में शामिल कर लिया जाता है, लेकिन जियांग को देखकर लूशन काफी ज्यादा गुस्सा होता है क्योंकि जियांग वही था जिसे लिन ने लव लेटर देकर हक किया था, जिसे ऐसा करते हुए लूशन ने देख लिया था, जिसकी वजह से उसे ऐसा लगा था कि शायद लिन जियान को पसंद करती है, लेकिन उसे तो ये पता ही नहीं था कि लिन ने ये सब सिर्फ से बचने के लिए किया हुआ था। वेल, दोनों कपल में केक बनाने का कंपटीशन होता है, लेकिन लूशन इन दोनों को साथ में देखकर जेलस फील किए जा रहा होता है। केक बनाने के बाद एक दूसरे को खिलाना भी होता है। लियोन ने चॉकलेट केक बनाया होता है, लिन को खाने के लिए देती है, लेकिन लिन को चॉकलेट केक से एलर्जी होता है और ये बात जियान को मालूम होती है, इसीलिए वो केक छीनकर खुद ही सारा खा जाता है। ऐसा देखकर लूशन काफी ज्यादा जेलस फील करता है, लेकिन फिर भी लियोन उसे केक खिलाने के पीछे पड़ी हुई होती है। सबके सामने ऐसा कहती है कि तुम्हें तो स्कूल टाइम से ही केक काफी ज्यादा पसंद है, ये मना भी नहीं कर पा रही होती है। ये इसके मुंह के पास केक लाती है कि तभी लियोन आकर वो केक खा लेता है, जिस वजह से इन दोनों की इनडायरेक्टली किस हो जाती है। ऐसा देख कर ये सभी लोग शॉक्ड होते हैं। ऊपर से ये गुस्सा अलग से होता है। लिन कहती है कि ये मेरी फर्स्ट किस थी, तुमने ऐसे कैसे छीन ली? तो फिर लूशन कहता है ठीक है मैं वापस से कर देता हूँ। ये कहकर ये इसे दोबारा से किस करता है। ये कहती है कि मैंने कब कहा मेरा किस वापस करने के लिए। लिन लियोन को बताती है कि मैंने कुछ नहीं किया। ये कहकर वो लूशन को किस करके कहती है कि अपना किस अपने पास रखो। अब ये सीन तो पूरा सोशल मीडिया पर वायरल हो जाता है और लोगों को इन दोनों की केमिस्ट्री काफी ज्यादा पसंद आती है। इन सब की वजह से लियोन काफी ज्यादा गुस्सा होने लग जाती है और वो लिन को दिया हुआ पैसा वापस ले लेती है, जिस वजह से लिन फिर से सैड होने लग जाती है। वो जियान के साथ डिनर करने के लिए आई हुई होती है और यहाँ हमें पता चलता है कि जियान तो उनके बचपन का दोस्त है। उसे लिन और वेनवेन के बारे में सब कुछ पता होता है और वो लिन को लाइक भी करता था, लेकिन लिन ने तो उसे हमेशा के लिए फ्रेंड जोन ही कर दिया था।
लूशन जो कि हॉस्पिटल आया हुआ था और हमें यहाँ पता चलता है कि लूशन को कोई तरह की बीमारी थी, इसीलिए वो हाई स्कूल टाइम में अब्रॉड चला गया था अपना ट्रीटमेंट कराने के लिए। लिन से दोबारा मिलने के बाद इसका तो कोई प्लान नहीं है दोबारा वापस जाने का। एक तरफ वैनमैन को जिस बंदे ने धक्का दिया था वो डॉक्टर बन के इसके कमरे में आ जाता है। यहाँ वैनमैन का गला दबा कर वो उसे मारने की कोशिश भी करता है, लेकिन तभी वो टीवी पर लिन का डेटिंग शो देख लेता है और ऐसा देखकर वो हैरान हो जाता है। लेकिन तभी यहाँ पर मैंग आ जाती है, जिस वजह से इस बंदे को यहाँ से जाना पड़ता है। इस लड़की को उसके हाथ में ब्लैक हैंड ग्लव्स देखकर डाउट होता है, इसीलिए फटाक से लिन को ये बात बताती है। जियान भी एक डॉक्टर था, इसीलिए वो वैनमैन को चेक करने के लिए जाता है। वहीं बाहर लिन को डस्टबिन के ऊपर ब्लैक हैंड ग्लव्स दिखते हैं। ये चेक करने के लिए आते हैं, लेकिन यहाँ पर उसे फिर से वही पैनिक अटैक आता है। पैनिक अटैक की वजह से ये काफी ज्यादा डर जाती है, लेकिन तभी इसे अपने पीछे किसी आने की आहट सुनाई देती है, जिससे ये और भी ज्यादा डर जाती है। पास पड़ी हुई रॉड से उसके ऊपर वो वार करती है। तभी वो देखती है कि ये तो लूशन था, जिसके हाथ पर चोट लग जाती है। ये उसका ट्रीटमेंट कराने के लिए डॉक्टर के पास आ जाती है। लूशन यहाँ पर उससे पार्टनर चेंज करने के बारे में पूछता है तो ये कहती है कि उसे देने के लिए उसके पास पैसे नहीं बचे थे, इसीलिए उसे ऐसा करना पड़ा। तो ये कहता है कि क्या मैंने आज तक तुमसे कभी पैसे मांगे हैं? तो फिर इसके बाद ये इससे पूछता भी है यहाँ आने की वजह। ये कहती है कि वैनमैन की तबीयत खराब। ये पूछती है तो वो बहाना करता है कि मेरे भाई की तबीयत खराब थी, इसीलिए उसे लेकर आया था। और तभी यहाँ पर जियान भी आ जाता है। ये लिन को उसके घर तक ड्रॉप करने की बात करता है तो लूशन अपने भाई को कॉल करने की नाटक करता है और कहता है कि मेरा भाई तो अकेले ही घर चला गया, मेरा हाथ जख्मी है तो क्या हुआ, मैं इसे घर ड्रॉप कर ही सकता हूँ। लिन कहती है नहीं नहीं, तुम हमारे साथ चलो, हम तुम्हें घर ड्रॉप कर देंगे। जिसके बाद लूशन बड़ा खुश हो जाता है। जियान लिन को बताता है कि वो बंदा कोई अनजान था जो वैनमैन को हर्ट करने के लिए आया था, लेकिन चिंता मत करो, मैं वैनमैन को वीआईपी वार्ड में शिफ्ट करा चुका हूँ। ये तीनों लोग बाहर निकलते हैं, लेकिन लू फैन अभी भी हॉस्पिटल के अंदर ही था, जो वैनमैन को व्हील चेयर पे जाते हुए देख लेता है और वो फिर अपने भाई को कॉल करता है। लेकिन लिन की दोस्त उसे ऐसा करने से रोक देती है और रोकने के चक्कर में उसकी नाक से मारकर खून निकाल देती है और जाते जाते उसे वार्निंग देती है कि अगर तुमने इस बारे में किसी को भी बताया तो फिर मैं तुम्हारे हाथ पैर तोड़ दूंगी। जियान और लूशन एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं और जियान कहता है तुझे तो लिन के बारे में सब मालूम होगा, लेकिन फिर भी वो उसके सामने नाटक क्यों कर रहा है। जियान कहता है कि उसके साथ रहने से कोई फायदा नहीं है, वो तुझे छह साल पहले लाइक किया करती थी, तेरे अचानक से जाने के बाद से उसकी फीलिंग भी चली गई है और इस दौरान मैं उसके साथ था और हमारा बॉन्ड काफी अच्छा है। लूशन कहता है लेकिन फिर भी तुम दोनों साथ में तो नहीं हो। जियान कहता है मैं जानता हूँ कि वो मुझे लाइक नहीं करती, लेकिन मैं ये भी जानता हूँ कि मैं उसके लिए बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट हूँ। मैंने आज तक उसे अपनी फीलिंग एक बार भी नहीं बताई, लेकिन मेरे दिल में उसके लिए क्या फीलिंग है उसे सब पता है और मुझे यकीन है कि वो कभी ना कभी मेरी फीलिंग को एक दिन जरूर समझेगी। लूशन उसके लेटर में क्या लिखा था उसके बारे में पूछता है, जो कि असल में खाली था, लेकिन ये जियान कहता है कि मैं तुम्हें वो नहीं बता सकता क्योंकि वो सीक्रेट है।
लिन कार लेकर पहुंच जाती है। लूशन को घर ड्रॉप करने के बाद ये दोनों चले जाते हैं। यहाँ लिन जियान को उस क्रिमिनल के बारे में समझाने लग जाती है। वो क्रिमिनल वेनमिन को लिन समझकर मारने के लिए आया हुआ था। एक तरफ लूशन के पास भी वो लव लेटर रखा हुआ था जो कि लिन ने उसे दिया हुआ था। वो लव लेटर देख ही रहा होता है कि तभी लू फैन वहाँ आ जाता है। यहाँ उसका भाई आकर उसे हॉस्पिटल में व्हील चेयर पर देखने के बाद अपने भाई को बता देता है और ये भी समझ जाता है कि लिन वैनमैन क्यों बनी हुई है। ये इसे शूटिंग स्पॉट का सीसीटीवी कैमरा चेक करने के लिए कहता है ताकि पता चल सके कि वैनमैन को किसने चोट पहुंचाई थी। आखिरकार वो एक हादसा था। एक तरफ लुयुन लिन की पॉपुलैरिटी से काफी ज्यादा जेलस फील करती है। अब लियुन के पास माना कि थोड़ा कम दिमाग था, लेकिन उसकी असिस्टेंट काफी ज्यादा चालू थी। वो लिन के बारे में पिछले कुछ दिनों के बारे में नोटिस करती है और लियुन को सारा कुछ बताती है कि वेनमैन बहुत ही शांत स्वभाव की थी और वो बहुत चुप चुप रहा करती थी और अपना ब्लड शुगर लेवल ठीक रखने के लिए हमेशा अपने पास चॉकलेट रखा करती थी। अब उसके पास नहीं दिखा करते और उस समय चॉकलेट केक खाते टाइम में वो बहुत ही नर्वस भी लग रही थी और इन सब की वजह से इन्हें डाउट हो जाता है कि शायद ये वैनमैन की ट्विन सिस्टर लिन है, इसीलिए अब ये दोनों कुछ तो प्लानिंग करते हैं। एक तरफ लिन और लियुशन की शूटिंग चल रही होती है। इन दोनों से इन दोनों के टाइप्स के बारे में पूछा जाता है कि लिन को किस टाइप का लड़का पसंद है और लिन लियुशन की सारी क्वालिटीज के बारे में गिना देती है। और अब इन दोनों के स्कूल फ्लैशबैक का टाइमिंग दिखाया जाता है, जहां लिन तो लियुशन पर लट्टू थी क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा हैंडसम था और काफी स्मार्ट और इंटेलिजेंट था और दूसरों की हेल्प और केयर किया करता था और जानवरों से बहुत ही ज्यादा प्यार किया करता था और तो और बहुत ज्यादा बहादुर भी था। और जब लियुशन से उसके टाइप के बारे में पूछा जाता है, ये वही सेम बातें बताता है। पास सीन में हम देखते हैं कि स्कूल टाइम में लूशन लिन को इम्प्रेस करने के लिए वो सारी चीजें किया करता था। लिन भी काफी ज्यादा केयरिंग थी, ब्रेव थी और सबकी हेल्प किया करती थी और जानवरों से बहुत ही ज्यादा प्यार किया करती थी, इसीलिए लूशन भी उसके लिए वही सब किया करता था। लेकिन वो उसे इम्प्रेस करने के लिए कभी भी डायरेक्टली बता ही नहीं पाया। लियोन और उसकी असिस्टेंट लिन के ड्रिंक में चॉकलेट बार डाल देते हैं, जिसको पीने के बाद लिन को एलर्जिक रिएक्शन चालू हो जाते हैं, तो वो वहाँ से वॉशरूम भाग जाती है। उसकी दोस्त भी उसके साथ जाती है। यहाँ पे लियोन अपनी असिस्टेंट के साथ वीडियो रिकॉर्डिंग चालू करके आती है। लियोन उसे यहाँ पर एक चॉकलेट खाने के लिए कहती है और तो और ये भी कहती है कि मैं जानती हूँ कि तुम वैनमैन नहीं बल्कि लिन हो, और वो उसे प्रूव करने के लिए चॉकलेट खा लेती है, लेकिन तुरंत रिएक्शन नहीं होता और इसीलिए लिन भी वहाँ से बाहर चली आती है। आते हुए उसकी तबीयत खराब हो रही थी, लेकिन लूशन आकर उसे हक कर लेता है और कहता है कि मेरी तबीयत खराब है और मुझे हॉस्पिटल लेकर चलो। लियोन को भी वो यहाँ से भगा देता है। ल्यूशन उसे हॉस्पिटल में एडमिट करवाता है एंड then इसके बाद वो काम पर चला जाता है और शूट को भी पोस्टपोन करवा देता है। बाद लियोन और लिन दोनों लोग एक मीटिंग में जाती है, लेकिन जो प्रोड्यूसर होता है वो काफी ठरकी होता है। इन दोनों के नशे में हो जाने के बाद वो लोग इनका फायदा उठाने लगते हैं, लेकिन सही टाइम पर लूशन आ जाता है और लिन को प्रोटेक्ट कर लेता है। लिन इस वक्त नशे में होती है। लिन पूछती है तुम्हें कैसे मालूम कि मैं लिन हूँ? लूशन कहता है कि ये तो मुझे फर्स्ट डे से ही मालूम है कि तुम लिन हो।
डेटिंग शो शुरू होने से पहले एक महीने पहले का फ्लैशबैक सीन दिखाया जाता है, जब लू फैन इस डेटिंग शो का आइडिया अपने भाई लूशन को बता रहा होता है। तब लूशन ने एक एम्प्लॉय के लैपटॉप पर अपने भाई का कॉन्ट्रैक्ट देखा था। यहाँ पर वो लिन को देखता है जिसने स्ट्रे एनिमल्स के लिए एक शेल्टर बनाया हुआ था और ऐसा देखकर वो काफी खुश होता है। मीटिंग के दौरान उसे पता चला कि वेनमैन नाम की एक मॉडल भी है जो कि लिन जैसा ही दिखती है। पता लगाने के बाद उसे पता चला कि लिन और वेनमैन दोनों तो ट्विन सिस्टर हैं। उसने इस शो के लिए वेनमैन को सिलेक्ट किया ताकि वो किसी बहाने लिन से मिल सके, लेकिन लिन तो उसके सामने अपने आप आ जाती है एक कपल कॉन्ट्रैक्ट लेकर और यहाँ उसने उसे पहली नजर में ही पहचान लिया था और जिस तरह से वो बात करती थी इससे वो कंफर्म हो गया था कि ये लिन है, इसीलिए उसने शो में पार्टिसिपेट कर लिया ताकि वो इस बार लिन को अपनी फीलिंग्स बता सके कि वो हमेशा से लिन को ही लाइक करता था। Well, coming back to the present, Lushan जो होता है वो प्रोड्यूसर को धक्की मारकर बाहर निकलवाता है एंड then लिन को होटल रूम छोड़ आता है। लेकिन नेक्स्ट मॉर्निंग लिन को तो कुछ याद ही नहीं होता कि आखिर वो अपनी रूम में पहुंची तो पहुंची कैसे, और ना ही मिंग को याद होता है। लेकिन लिन को इतना जरूर याद था कि इस प्रोड्यूसर ने उनके साथ बदतमीजी करने की कोशिश करी थी। वेल, लिन शूटिंग के लिए जा रही थी तभी लिफ्ट में उसे लूशन मिलता है एंड then इसे थोड़ा थोड़ा याद आता है कि शायद कल लूशन ने ही इसे घर छोड़ा था, इसीलिए ये लूशन से इस बारे में पूछती भी है। लूशन कहता है क्या सच में तुम्हें कुछ याद नहीं कि मैंने तुम्हें कल क्या क्या कहा था? ये कहती है नहीं मुझे कुछ याद नहीं, और लूशन अब उसे दोबारा से कुछ भी नहीं बताता। अगले सीन में उस प्रोड्यूसर की वाइफ पहुंच जाती है और आते ही लिन को थप्पड़ मार देती है, लेकिन लिन भी काफी ढीठ थी और वो उसे पुश कर देती है और पुश करके नीचे गिरा देती है। प्रोड्यूसर की वाइफ उस पर चिल्लाने लग जाती है कि तुमने मेरे पति को सेड्यूस करना था उसकी मूवी में रोल पाने के लिए, और प्रूफ के तौर की ये फोटो सबके सामने दिखाने लग जाती है। जब वो प्रोड्यूसर लिन को ड्रिंक कराने के लिए उसके करीब आ रहा था तो वो वही सारी तस्वीरें दिखाती है। लिन कहती है आपको पता ही हमें ड्रिंक करा कर हैरेस कर रहा था, तो ये औरत उससे प्रूफ मांगने लग जाती है। लिन कहती है कि उन लोगों ने तो हमारा फोन पहले से ही ले लिया था, इस वजह से हमारे पास कोई प्रूफ नहीं है, लेकिन ये तो उसके खिलाफ बोली जा रही थी। ये बुढ़ी शांति नहीं होती, इवन कि इसने मीडिया वालों को भी बुला लिया था। हमेशा की तरह उसे बचाने के लिए लूशन यहाँ पहुँच जाता है और उसे समझा देता है कि कल मैं भी वहाँ पर था और तुम्हारा पति इन्हें ड्रिंक करा कर इनका एडवांटेज लेना चाहता था और इसी वजह से मैंने उसकी अच्छी खासी धुलाई करी है, जिसके निशान उसके बॉडी पर होंगे और घर जाकर चेक कर लेना। औरत कहती है कि वेल तुम्हारा क्या काम था कि तुम वहाँ पर पहुँच गए थे, तो ये सबके सामने कहता है कि लिन मेरी गर्लफ्रेंड है और इसीलिए मैं उसके साथ गया था और वैसे भी वो होटल तो मेरा ही था। लेकिन ये बुढ़ी फिर से कहती है कि तुम नाटक कर रहे हो, लेकिन ये सबके सामने लिन को किस कर लेता है, जिससे लिन की जो नेगेटिव इमेज बन रही थी तो अब इनके ऑफिशियल कपल होने की बात चलने लग जाती है। लक्ष्मण कहता है कि अभी भी अगर बिलीव नहीं हो रहा तो अपने पति को कल भेज देना मुझसे बात करने के लिए, देखता हूँ कितनी हिम्मत है उसके अंदर मेरा सामना करने की। ये सुनकर बुढ़ी मुँह छुपा कर भाग जाती है। तभी लूशन को एक कैमरामैन के ऊपर डाउट होता है जो कि हाथों में ग्लव्स पहनकर इनकी फोटोज क्लिक कर रहा था, इसीलिए वो उसका पीछा करता है, लेकिन वो बंदा उसे चकमा देकर निकल जाता है। एक तरफ लिन उस किस के बाद लूशन के ख्यालों में खो जाती है, इवन कि अब वो फिर से लूशन को लाइक करने लगी थी। एक तरफ जियान को जब इन किसिंग के बारे में पता चलता है एंड वो उन लोगों की किसिंग वाली फोटो भी देखता है तो वो लिन से मिलने के लिए उसके घर पहुंच जाता है। यहाँ थोड़ी देर में लूशन भी आ जाता है। यहाँ जियान उससे पूछने लग जाता है कि तुम्हें किस करने की क्या जरूरत थी, जब तुम्हें लिन को बचाने के लिए झूठ ही बोलना था तो तुम उसे गले लगा कर भी ये बात बोल सकते थे। लूशन कहता है जो मेरे दिल और दिमाग में आया मैंने वो कर दिया। यान कहता है अच्छा ठीक है, लेकिन गर्लफ्रेंड बताने की क्या जरूरत थी, दोस्त तो बता ही सकते थे। लूशन फिर से कहता है कि मैंने कहा ना जो मेरे दिल दिमाग में आया मैंने वो करा। लिन को भूख लगी होती है तो तीनों खाना खाने के लिए जाते हैं, लेकिन बाहर बारिश हो रही थी, इसलिए लिन अपने कमरे में छाता लेने के लिए जाती है। एक तरफ जियान लूशन से कहता है कि अगर तुम्हें इतना ही जानने का शौक है कि जो लिन ने मुझे लेटर दिया था उसमें क्या लिखा था तो तुम्हें तो खुद ही उससे पूछ लेना चाहिए। तो फिर लूशन उस दिन को याद करता है जब लिन ने उसे लव लेटर दिया था, लेकिन नीचे फेंकने की वजह से वो लेटर पानी में भीग गया था, इसीलिए लेटर में जो कुछ भी लिखा था वो सारा कुछ मिट गया था। इसीलिए उस लेटर में क्या लिखा था उस बारे में पूछने के लिए लिन उसके पास जाने लगता है, लेकिन वो रात हो चुकी थी और फिर वो यहाँ पर देखता है उसी आदमी को जो लिन को परेशान कर रहा होता है। Welcoming back to the present. Lin छाता लेकर आ चुकी होती है और जाने के लिए तैयार होती है, लेकिन तभी लूशन थोड़ी दूर पर हैंड ग्लव्स पहने हुए बंदे को देखता है। जब वो दोनों एक दूसरे को देखते हैं तो वो बंदा वहाँ से चला जाता है। लूशन जियान से लिन को अंदर ले जाने के लिए कहता है और उसके वापस आने तक साथ में रहने के लिए भी कहता है। ये कहकर वो उस बंदे के पीछे चला जाता है। थोड़ी दूर जाने पर उस क्रिमिनल का लूशन के फोन पर कॉल आता है, कहता है कि तुम मुझे भूले तो नहीं होगे। जिसके बाद उसी रात का फ्लैशबैक शुरू होता है जब लूशन कुछ आवाज सुनकर पीछे मुड़ा था, तभी उसे जमीन पर लिन की केमिस्ट्री कॉपी मिली थी और सामने से उसे चिल्लाने की आवाज आ रही थी, इसीलिए वो भागकर उस तरफ जाता है और यहाँ वो देखता है कि वो क्रिमिनल लिन को मारने की कोशिश कर रहा है और लूशन जल्दी से उसे रोकने के लिए आता है, लेकिन वो क्रिमिनल रॉड उठाकर उसके थाइस पर बार बार मारता है और ऐसा करते हुए वो लूशन की हड्डियां तोड़ देता है। इसके बाद वो लिन को मारने जा रहा था, लेकिन लूशन ने उसका पैर पकड़ लिया था और तभी पुलिस की गाड़ी की सायरन सुनाई देती है, क्योंकि लूशन ने पहले ही पुलिस को बुला लिया होता है। पुलिस की गाड़ी की आवाज सुनने के बाद ही क्रिमिनल भागने की कोशिश करता है, लेकिन लूशन पकड़ा हुआ होता है। छुड़ाने के लिए क्रिमिनल लूशन को मारने जाता है कि तभी पुलिस आकर क्रिमिनल को पकड़ लेती है। पकड़ा जाने के बाद क्रिमिनल लूशन से कहता है कि मैं एक न एक दिन वापस जरूर आऊंगा और फिर मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा और देखना इस चीज के लिए तुम बहुत ज्यादा पछताओगे। इसके बाद इस क्रिमिनल को पाँच साल की सजा हो गई थी। Coming back to present, criminal Lushan के सामने आता है। उसने कहा था कि तुम बहुत ज्यादा पछताओगे, ये उसने उस लड़की की वजह से।
कहा हुआ होता है, उस लड़की की वजह से, तुम्हारी वजह से मुझे इतने साल तक जेल में बिताना पड़ा। बाहर आने पर मेरी लाइफ स्पॉइल हो गई, मेरी माँ बीमारी से मर गई और मेरी बहन ने सुसाइड कर लिया और तो और मेरी बीवी घर से भाग गई। सिर्फ तुम दोनों की वजह से ऐसा हुआ। मेरी जीने की कोई वजह नहीं बची और तुम दोनों इतनी हैप्पीली लाइफ जी रहे हो और मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। लूशन कहता है तुमने क्राइम्स किए हैं इसीलिए तुम्हें जेल जाना पड़ा, लेकिन ये क्रिमिनल कहता है कि अब मेरी बारी है तुम दोनों से बदला लेने की। चिंता नहीं करो, मैं तुम दोनों को जान से नहीं मारूंगा, लेकिन तुम दोनों की जिंदगी बर्बाद जरूर कर दूंगा। तुम दोनों से सब कुछ छीन लूंगा और तुम्हें उस दर्द का एहसास कराऊंगा जिस दर्द के साथ मैं इतने सालों से जी रहा हूँ। कुछ कहकर वो यहाँ से चलना चाहता है। लूशन उसके पीछे जाने की कोशिश करता है लेकिन उसके पैर में दर्द होता है, इसी वजह से वो भाग नहीं पाता। लिन के पास वापस आता है और खाना खाने के बाद वो लिन को उसके अपार्टमेंट में छोड़ने के लिए जाता है। अपार्टमेंट में छोड़ते वक्त लूशन लिन से कहता है कि तुम्हें वेनमैन को घर पर बुला लेना चाहिए। ये कहती है लेकिन मैं तो हमेशा से ही अकेले ही रही हूँ, मुझे उसकी जरूरत नहीं है। लेकिन लूशन को उसकी फिक्र होती है और कहता है कि मैं तुम्हारे साथ रात को रुक जाता हूँ। ये कहकर वो अंदर चला आता है और सारी खिड़की पर्दे वगैरह बंद कर देता है। इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, तुम यहाँ से जा सकते हो। लेकिन ये बहाना करता है कि बारिश की वजह से बाहर टैक्सी नहीं मिलेगी और तो और मेरा ड्राइवर अभी हॉस्पिटल में है, इसीलिए वो मुझे पिक करने नहीं आ सकता, इसीलिए मैं यहीं पर रुक जाता हूँ। लेकिन इस वजह से लिन को बड़ा ऑकवर्ड फील हो रहा था। लूशन कहता है don't worry, मैं यहीं पर सो जाऊंगा, तुम आराम से अपने रूम में जाकर सो जाओ। उसके फोटोज देखने के लिए गया हुआ होता है लेकिन फिर लिन उसे रोकने के लिए आती है। यहाँ पर उसने उन दोनों ट्विंस सिस्टर्स की फोटोज देख ली थी। वैसे तो इससे पहले से ही पता था लेकिन इसे अभी थोड़ा ऑकवर्ड लगता है। कहता है कि इसका मतलब तुम दोनों की ट्विन सिस्टर भी है, तुम दोनों हाई स्कूल में पढ़ा करते थे। लिन कहती है मुझे पता नहीं, हमारे बचपन से बनती नहीं थी, इसीलिए हम लोग अलग रहा करते थे, मुझे उसके बारे में कुछ नहीं पता। ये कहकर वो उसे वहाँ से ले जाती है, उसे वहीं पर छोड़कर सोने के लिए चली जाती है। रात को नाइटमेयर्स की वजह से फिर से उसकी नींद खुल जाती है एंड then वो बाहर आ जाती है। फिर वो अपने स्कूल टाइम के डेज को याद करने लग जाती है जब वो लूशन को छुप छुप कर देखा करती थी। तो पूछने लग जाती है कि तुम इतने सालों से कहाँ थे। और फिर यहाँ से एक फ्लैशबैक शुरू होता है। उस क्रिमिनल की रॉड की वार की वजह से लूशन की थाई की हड्डियाँ टूट गई थी और वो चल भी नहीं सकता था, इसीलिए उसकी मम्मा उसके इलाज के लिए अब्रॉड लेकर गई थी, जिसका एक और रीजन ये भी था उस क्रिमिनल ने लूशन को धमकी भी दिया था, जिस वजह से उसकी मम्मा को उसकी बहुत ही ज्यादा फिक्र होने लगती है। लेकिन लूशन लिन की भी फिक्र किया करता था। मम्मा कहती है कि उस क्रिमिनल को लिन का नाम तक नहीं पता, तो चिंता मत करो, उसे कुछ नहीं होगा और फिर शायद वो लोग भी शहर छोड़ देंगे। लूशन अपनी मम्मा के साथ अब्रॉड चला गया था। Come back to the present, Lin तो बस उसे देख ही जा रही थी, लेकिन जैसे ही वो उसकी फेस को टच करने के लिए जाती, लूशन आंखें खोलता है और उसके हाथ को पकड़ लेता है। लिन मच्छर मारने का बहाना करने लग जाती है, लेकिन लूशन ने तो उसे देख लिया था, इसीलिए वो उसकी हरकतें देखकर बस स्माइल करता है। नेक्स्ट मॉर्निंग जब मैं यहाँ आती है तो वो लूशन को देखकर हैरान होती है एंड लिन उसे साइड में ले जाकर सारा कुछ समझाती है। इसके बाद मैन उन दोनों को शूटिंग सेट पर ले जाती है। एक तरफ लियोन लिन की बढ़ती पॉपुलैरिटी को देखकर परेशान हो चुकी होती है एंड then उसी बीच उसे एक अननोन नंबर से मैसेज आता है। इसमें लिखा होता है कि तुम्हारे एक काम की चीज वेलनन हॉस्पिटल के वीआईपी रूम में है। ये मैसेज उसे क्रिमिनल ने भेजा हुआ होता है, लेकिन लियोन अभी इस मैसेज पर ज्यादा ध्यान नहीं देती। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि शूटिंग के तौर पर लिन और ल्यूशन को मेन कैरेक्टर बनना था। लियोन ज्यादा फुटेज खाने के लिए अपने को एक्टर लीमो के साथ अपना एक फेक रिलेशनशिप अनाउंस कर देती है। एंड then ये न्यूज़ भी बड़ा जल्दी वायरल हो जाती है और नियोन के नाम के ट्रेंड्स चलने लग जाते हैं। लेकिन फिर लिन कैसे पीछे रह सकती थी? कहती है कि मैं और लीशन तो पहले से ही कपल है। लियोन लीमो से एक रिंग खरीदवाती है और लाइव शो में पहन भी लेती है। लिन थोड़ा सैड होकर लीशन से कहती है कि तुम भी मेरे लिए एक महंगी रिंग लेकर आओ। लीशन कहता है कि मेरे पास तो ऑलरेडी है। ये कहकर वो अपनी डायमंड रिंग निकाल कर देता है। ये उसने लिन को देने के लिए ही खरीदा था। ये उस रिंग को पहनकर फ्लेक्स करने लग जाती है। लियोन और लिन दोनों लोग एक दूसरे को जलाने के लिए अपने अपने पोल खोलने लग जाते हैं। लियोन कहती है कि मैं आजकल बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हूँ और मेरी डेटिंग लाइन हेडलाइन में छप रही है। लिन कहती है कितने दिन से रिलेशनशिप में हो? लियोन कहती है कल से। लिन कहती है हम तो दो वीक से एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। ये कहती है हमने तो हमारे फैमिली को भी बता दिया है कि हम डेट कर रहे हैं। लियोन कहती है हाँ हम भी बताने वाले हैं, इवन कि हम साथ में भी रहने वाले हैं। लिन कहती है हम तो साथ में भी रह रहे हैं, एक ही घर में साथ में सो भी रहे हैं। ऐसा कहकर ही पोल खोल देती है एंड सभी लोग इनका चेहरा देखने लग जाते हैं। एंड then लिन सोचती है कि शायद कुछ ज्यादा ही बोल दिया। लिन ने कह तो दिया था कि मैं और लीशन साथ में रहते हैं और इस पर कवर अप करने के लिए लीशन को भी ये बात माननी पड़ती है और सबके सामने वो कंफर्म भी कर देता है कि हाँ हम दोनों साथ में रह रहे हैं। सारा अटेंशन लिन और लीशन के ऊपर आ जाता है, जिस वजह से लियोन काफी जेलस फील करती है। लीमो के जाने के बाद उनको फिर से उस क्रिमिनल का मैसेज आता है। हॉस्पिटल के वीआईपी वार्ड में जाने के लिए कहा जाता है। ये सोचने लग जाती है कि आखिर ये मैसेज किसका है और ये चाहता क्या है। एक तरफ लिन के अपार्टमेंट के बाहर बहुत सारे होटर्स नजरें गड़ाए हुए थे लिन और लीशन के साथ में फोटोज खींचने के लिए, जब लिन ने पब्लिकली अनाउंस कर दिया होता है। लिन लुशन को उसके साथ में रहने के लिए कहती है। इसे तो कोऑपरेशन कॉन्ट्रैक्ट भी बना लिया होता है। कहती है कि मैं तुम्हारी लाइफ को डिस्टर्ब नहीं करूंगी, इस बार हमें कपल होने की एक्टिंग करना है और यहाँ हम अपनी तरह से रह लेंगे। कहता है लेकिन इसके बदले मुझे क्या मिलेगा? यहाँ ये कहती है कि मैं अपनी सारी सेविंग्स तुम्हें उस डेट वाली कॉन्ट्रैक्ट में मुझे देना है। ये सब कहकर वो उसकी थोड़ी तारीफ भी कर देती है। ये कहता है ठीक है, लेकिन मेरी एक कंडीशन है कि तुम अकेले घर से बाहर कहीं नहीं जाओगी और जहाँ भी जाओगी मुझे बता कर जाना। अब ऐसा इसने इसलिए कहा होता है ताकि ये उसे उस क्रिमिनल से प्रोटेक्ट कर सके। लिन मान तो जाती है, लेकिन इसे वेनमैन को देखने के लिए जाना होता है और तो और इसका एग्जाम भी होता है। लिन कहती है चिंता नहीं करो, मैं कुछ बहाना बना कर चली जाऊंगी। सुबह ये चुपचाप से हॉस्पिटल जाने के लिए निकल रही होती है, लेकिन तभी लूशन उसे देख लेता है। ये बहाना करती है कि इसे थोड़ी सर्दी है इसीलिए हॉस्पिटल जा रही है। लूशन कहता है चलो मैं तुम्हें हॉस्पिटल ड्रॉप कर देता हूँ। कहती है नहीं नहीं इसकी कोई जरूरत नहीं है, मैं चली जाऊंगी। ये कहता है मैंने कंडीशन बताई थी ना कि तुम अकेले कहीं नहीं जाओगी, कि तुम अकेले कहीं नहीं जाओगी, वरना पिछले कॉन्ट्रैक्ट का जो पैसा बाकी है वो तुम्हें अभी ट्रांसफर करने पड़ेंगे। ऐसा सुनकर लिन मान जाती है। लूशन कहता है तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारे साथ अंदर नहीं जाऊंगा, मैं हॉस्पिटल के सामने पार्किंग में खड़ा रहूंगा। लिन के अंदर जाने के बाद लूफिन इसके सामने आता है। हॉस्पिटल का सीसीटीवी फुटेज चेक करने के लिए कहा गया हुआ होता है। ये सीसीटीवी फुटेज देखकर इन्हें साफ पता चल जाता है कि वेनमैन को मारने के लिए उस रात वो क्रिमिनल ही आया हुआ था।
इससे तो लिन को एक बात समझ में आ जाती है कि शायद उस दिन लिन को कोई वेनमैन समझकर हर्ट करने के लिए आया हुआ था, क्योंकि वेनमैन एकदम शांत मिजाज की लड़की है। इसने आज तक कभी भी किसी से झगड़ा तक नहीं किया, लेकिन लिन बचपन से ही किसी न किसी से पंगे लेती आ रही है। इसीलिए लिन सोचती है शायद कोई मुझसे बदला लेना चाहता है, लेकिन लिन को उस क्रिमिनल का ध्यान नहीं आता, बल्कि उसके बदले तो वो अपने बचपन के सारे झगड़े के बारे में बताने लग जाती है। एक तरफ हॉस्पिटल में लियोन पहुंच गई थी, इधर हॉस्पिटल में लियोन पहुंच जाती है। इनके मैसेजेस को देखने के बाद इन्हें अंदर जाता हुआ लुशन देख लेता है। ये दोनों भाई को डाउट होता है और ये दोनों भाई अंदर भागते हैं क्योंकि इन्हें पता होता है कि वेनमैन अंदर है। एक तरफ लिन वीआईपी वार्ड से निकली ही थी कि तभी ये लियोन को आता हुआ देख लेती है और तभी लुशन वहाँ आ जाता है एंड उसे छुपा कर वो अंदर चला आता है। उन्हें डाइवर्ट करने के लिए लिन की फ्रेंड बाहर आती है, लेकिन तभी उसके सामने लू फैन दिखाई देता है और वो उसे दरवाजे पर लगाकर उसे किस करने लग जाती है। यहाँ लियोन आती है, इन्हें ऐसा देखकर कहती है कि आखिर यहाँ चल क्या रहा है। वैन कहती है दिखाई नहीं दे रहा क्या कि मैं अपने बॉयफ्रेंड के साथ रोमांस कर रही हूँ। इसके बाद लियोन अंदर चली आती है, जहाँ यहाँ पर लूशन और लिन अपनी एक्टिंग शुरू कर देते हैं लबी डबी होने का। लिन उसे टॉन्ट मार कर यहाँ से भगाती है। लू फैन तो किस के बाद एकदम हैरान ही रह गया था। वो कहती है क्या कभी किसी को किस नहीं किया, वैसे तुम यहाँ पर क्या कर रहे थे? कहता है कि मैं एस डब्ल्यू ग्रुप का वाइस प्रेसिडेंट हूँ और उसे इस बात पर बिलीव नहीं होता। जाने के बाद उसे ये यकीन हो जाता है कि इन दोनों ने भी वेनमैन को देख लिया होता है। कहती है कि ये लिन है और मैं वेनमैन हूँ, लेकिन तभी नर्स आ जाती है और जो पेशेंट का नाम वेनमैन बता कर आती है। इसके बाद इन्हें सच्चाई बतानी पड़ती है। कहता है कि मुझे याद है मेरे हाई स्कूल में तुम मेरी एक क्लासमेट भी थी। ये सब सुनकर लिन को काफी एम्बेरसिंग फील हो रहा था। कहती है कि हाँ हाँ मुझे भी याद आया, तुम वही हमारी क्लास की टॉप एडमिशन हो ना। एंड then वो उससे फ्रैंक होने की एक्टिंग करने लग जाती है। वापस आते वक्त लिन उससे पूछती है क्या मैं तुम्हें अभी भी याद हूँ? कहता है कि तुमने जो किया था मैं उसकी बात को भी कैसे भूल सकता था। ये सब सुनकर इसे फिर से एम्बेरसिंग फील होता है। घर आने के बाद ये अपने एग्जाम्स की तैयारी करने लगती है, लेकिन फिर से मैं कुछ नोट्स भेजती है और ये पढ़ने बैठ जाती है। ये काफी ज्यादा रोमांटिक स्टोरी होती है, लेकिन तभी यहाँ पर लीशन आ जाता है। ये उससे वो स्टोरी छुपाने लग जाती है, लेकिन लीशन को लगता है कि शायद क्रिमिनल इसको कॉल या मैसेजेस कर रहा है और ये छुपाने की कोशिश कर रही है, इसीलिए ये इसे कहता है क्या छुपा रही हो, दिखाओ मुझे। इस चक्कर में ये इसके ऊपर ही गिर जाता है और तभी उस स्टोरी की जो ऑडियो बुक होती है वो चालू हो जाती है। इतनी रोमांटिक स्टोरी सुनकर इन दोनों को ऑकवर्ड फील होने लगता है। ये उठ जाता है और कहता है मैं जाता हूँ यहाँ से। लिन को तो और भी ज्यादा एम्बेरसमेंट फील होने लगता है और कहती है कि ये सब मेरे ही साथ क्यों होता है। वेल ये एग्जाम देने के लिए आती है और एग्जाम हॉल में इसकी दोस्त कहती है कि वेनमैन तो तुम्हारी बहन है ना, तो मुझे भी एक बार उससे मिलवाने फॉलो करते हुए लियोन भी यहाँ पर आ जाती है। एग्जाम खत्म होते लिन भाग कर बाहर आती है उसकी दोस्त वेनमैन से मिलाने की बात ना करे। पीछा छुड़ाने के लिए वो वॉशरूम जाकर थोड़ा सा चॉकलेट खा लेती है क्योंकि उसके बैग में एंटी एलर्जिक मेडिसिन पहले से थे। और इसे वो थोड़ी देर बाद खा लेती है। इसे खाने की वजह से उसे एलर्जिक रिएक्शन चालू हो जाते हैं, इसीलिए वो अपने फ्रेंड से हॉस्पिटल जाने का बहाना करती है। कहते हैं कि अब तुम्हें हॉस्पिटल लेकर जाएंगे। वो उनसे पीछा छुड़ाने के लिए भाग जाती है। इसकी बॉडी पर एलर्जिक रिएक्शन चालू हो चुके होते हैं और लियोन इसके पीछे पड़ चुकी होती है। लीशन इसके पास आता है, अपना जैकेट उड़ा देता है। लियोन कहती है कि क्या तुम वेनमैन हो या फिर लिन। ये इसके ऊपर से जैकेट हटाने वाली होती है, लेकिन तभी ल्यूशन उसे किस करने लग जाता है और तब तक इसके एलर्जिक रिएक्शन भी ठीक हो चुके होते हैं।
ये उठकर कहती है तुम हमें हमेशा डिस्टर्ब करती रहती हो, क्या तुम्हारे पास कोई काम धंधा नहीं है? लूशन को लिन की काफी ज्यादा फिक्र है, वो उसे डांट लगाता है और कहता है कि तुम इस तरह से चॉकलेट कैसे खा सकती हो, क्या तुम्हें पता नहीं कि ये तुम्हारी हेल्थ के लिए कितना डेंजरस हो सकता है? मुझे तुम्हारी कितनी फिक्र हो रही थी और मैंने कहा था ना कि तुम अकेले मत आना। इतनी ज्यादा केयरिंग पर्सनालिटी देखकर वो तो बस उसे देखती ही रह जाती है। सीन में हम देखते हैं कि लिन अपनी फ्रेंड से कह रही होती है कि शायद मैं सच में लूशन को लाइक करने लग गई हूँ, लेकिन वो मेरे बारे में क्या सोचता है मुझे नहीं पता। यहाँ पर उसकी दोस्त उसे तरीके भी बताती है कि उसके दिल में तुम्हारे लिए क्या फीलिंग है, कैसे जानना है। हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं कि लिन वैसा सब कुछ करने की कोशिश करती है। ये अपने बाल खुले रख के काम कर रही होती है और लूशन से कहती है अपने बाल बांधने के लिए। वो उसका बाल बांधता है और रबर बैंड लगा देता है। ऐसा देखकर लिन मनी मन में सोचती है कि मैं तो रोमांटिक मोमेंट क्रिएट करने के चक्कर में थी, ये तो बाल बांध कर एक साइड हो गया। अब ये दूसरा तरीका अपनाती है, ये अपना कोई शॉर्ट ड्रेस लूशन के ड्रेस में मिक्स कर देती है और सोचती है कि जब उसे मेरा ये शॉर्ट ड्रेस मिलेगा तो वो मुझे रिटर्न करने के लिए आएगा, तो फिर शायद कोई मोमेंट क्रिएट होगा। लेकिन जब लूशन को वो शॉर्ट ड्रेस मिलता है तो वो तो वो शॉर्ट ड्रेस छुपा देता है और अपना कपड़ा लेकर यहाँ से चला जाता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि रिपोर्टर्स इन सबका इंटरव्यू ले रहे होते हैं और यहाँ पर जो लियून होती है सबके सामने रिवील करती है कि ये वेनमैन नहीं बल्कि लिन है और वो वीडियो भी दिखाती है कि वेनमैन हॉस्पिटल में एडमिट है। लिन कहती है मैं जानती हूँ कि मेरी जुड़वा बहन है, लेकिन तुम्हारे पास क्या सबूत है कि मैं वेनमैन नहीं हूँ। एंड then एक वीडियो दिखाती है जिस वीडियो में वेनमैन ने रिकॉर्डिंग करके कुछ नोट्स भेजे हुए होते हैं। दरअसल ये लिन ही होती है क्योंकि लिन को मालूम होता है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस के दिन लियोन जरूर कोई बवाल करेगी, इसीलिए इसने पहले से वेनमैन जैसे कपड़े पहनकर एक रिकॉर्डिंग करके पहले से रख लिया होता है सबूत के तौर पर। लेकिन फिर इसके बाद वो जो क्रिमिनल होता है वो लियोन को वो फेक कॉन्ट्रैक्ट भेजता है और कहता है तुम ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिखा सकती हो कि इनका फेक रिलेशनशिप है। एंड then ये, ये ऐसा भी करती है, ये पूरे प्रेस कॉन्फ्रेंस को बता देती है कि इनका रिलेशनशिप फेक, ये सिर्फ फेम एंड पॉपुलैरिटी लेने के लिए ऐसा कर रहे हैं। एंड then Lucian सबके सामने ये बात एक्सेप्ट करता है कि मैं जानता हूँ कि हमारे रिश्ते की शुरुआत फेक रिलेशनशिप कॉन्ट्रैक्ट से हुई थी, लेकिन अब हम दोनों एक दूसरे से सच में प्यार करते हैं और बहुत जल्दी शादी भी करने वाले हैं। ऐसा कुछ सुनकर ये सभी लोग हैरान हो जाते हैं। एंड then ये सभी के सामने लिन को शादी के लिए प्रपोज करता है और लिन तो ऐसा देखकर शॉक्ड हो जाती है। चार दिन बाद लूशन तो एंगेजमेंट भी अनाउंस करवा देता है। लिन को ये सब मजाक लग रहा होता है, इसीलिए ये इन सब चीजों में साथ दे रही होती है और यून को भी इन सारी चीजों पर बिलीव नहीं होता। कहता है कि मैंने अपनी फियांसी को सात करोड़ की रिंग पहनाई है, तो मैं ये सब तो बिल्कुल भी फेक नहीं कर सकता। ये सब देखकर लियोन यहाँ से चली जाती है क्योंकि उसका प्लान तो फ्लॉप हो चुका होता है। रूम में आकर परेशान हो जा रही होती है क्योंकि इसके बाद इसकी काफी ज्यादा इंसल्ट होने वाली है। वेल तभी इसे उस क्रिमिनल का कॉल आता है जो उसे कहता है तुमने इतना बड़ा मौका हाथ से गवा दिया, लेकिन ये उस क्रिमिनल के ऊपर भी चिल्लाकर कॉल कट कर देती है और तभी इसके रूम की घंटी बजती है। बाहर क्रिमिनल आया हुआ था, कहता है कि तुम कितनी बड़ी डम हो, तुमने इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी मिस कर दी। एंड then ये उसे पुलिस की धमकी देकर जाने के लिए कहती है, लेकिन क्रिमिनल दरवाजा रोकते हुए कहता है कि मुझे तुम्हारी गर्दन के नीचे का निशान अभी भी याद है। ऐसा सुनकर लियोन हैरान हो जाती है। एंड then एक फ्लैशबैक से हमें पता चलता है कि इस क्रिमिनल ने लियोन को ही मोलेस्ट करा था। इसकी कुछ फोटोज अभी भी क्रिमिनल के पास है। उस रात लियोन को बचाने के चक्कर में उस क्रिमिनल ने लिन और लूशन पर अटैक करा था और तभी इन दोनों ने पुलिस को गवाही दी थी, लेकिन लियोन की फैमिली वालों ने पुलिस कंप्लेन ही नहीं करा था। क्रिमिनल लियोन को उसकी कुछ फोटोज दिखाता है। ये सब देखकर लियोन फिर से ट्रॉमेटाइज होने लग जाती है और काफी ज्यादा डर जाती है। पहले से ही डरी हुई थी और ये सब धमकियों से और भी ज्यादा डर जाती है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि लूशन को पता चल जाता है कि इस मीटिंग में वो क्रिमिनल भी आया हुआ था। एंड then वो कहता है कि यहाँ की सारी डिटेल्स निकालो, सारे सीसीटीवी फुटेज चेक करो, क्योंकि मुझे भरोसा है कि वो क्रिमिनल यही मौजूद था। और तो और ये ये भी समझ जाता है कि वो क्रिमिनल लियोन को इंस्ट्रक्शन दे रहा था। एक तरफ हम लियोन और मिन को देखते हैं जो कि डायमंड रिंग के बारे में सोचकर शॉक्ड हो चुके होते हैं क्योंकि वो सात करोड़ की होती है। एक तरफ क्रिमिनल लूशन को कॉल करता है और कहता है कि ये तो सिर्फ एक वार्निंग है, मैं अभी इसके साथ क्या क्या कर सकता हूँ तुम नहीं जानते। दरअसल ये ड्राइवर के रूप में आया हुआ होता है, लेकिन टेंशन ना लो, मैं अभी इसके साथ कुछ भी नहीं करने वाला, क्योंकि अभी मुझे तुम दोनों को तड़पाना भी तो है। मुझे ढूंढने की कोशिश भी मत करना क्योंकि मेरी सारी इन्फॉर्मेशन फेक है, इसीलिए तुम लोग मुझे ढूंढ भी नहीं पाओगे। इसके बाद ये फटाफट लिन के अपार्टमेंट पहुंचता है और यहाँ लिन को सेफ देखकर उसे फटाफट से अपनी गले लगा लेता है। अब हमें पता चलता है कि लू फैन मिन को लाइक करने लगा है। एक तरफ लियोन जो कि काफी ज्यादा ड्रिंक कर रही होती है अपने पास्ट के बारे में याद करके, उसकी असिस्टेंट आकर उसे कंसोल करती है। इसके बाद उससे लूशन मिलने के लिए आता है और वो उससे डायरेक्टली पूछती है क्या तुम्हें पता है कि वो कहाँ रहता है, क्या उसके बारे में तुम्हें कुछ पता है। एंड then वो उसका असली नाम लेता है जो था जैंग पे। ऐसा सुनकर वो हैरान हो जाती है और ये कहता है कि मैं जानता हूँ कि वही तुम्हें इंस्ट्रक्शन दे रहा है, मैं तुम्हें एक ही सलाह दूंगा कि तुम उससे दूर रहो। कहती है कि तुम्हें इन सब के बारे में कैसे पता। ये कहता है कि तुम्हें उस रात बचाने वाली कोई और नहीं बल्कि लिन थी जिसके पीछे तुम हाथ धोकर पड़ी हुई हो। ये सुनकर ये काफी ज्यादा इसे बुरा फील होता है। लूशन कहता है कि अगर उसके बारे में तुम्हें कुछ भी पता चले या फिर वो तुमसे बात करे या फिर तुमसे मिलने की कोशिश करे तो फिर मुझे जरूर बताना। ये कहकर ये जाने लगा था। इसके जाने के बाद ये अपना पुराना फोन निकालती है जिसमें इसने उस क्रिमिनल को जब वो लिन के ऊपर अटैक कर रहा होता है तो उसने वो वीडियो बना लिया होता है और वीडियो बनाने के बाद लियोन वहाँ से भाग गई थी। उस वीडियो में लूशन भी आ गया था। इसे देखने के बाद वो लिन के लिए एक वीडियो रिकॉर्ड करती है उसे सॉरी और thank you बोलने के लिए। लिन गई हुई थी जियान के क्लिनिक और यहाँ पर जियान उसकी बिल्ली के साथ खेलता हुआ फोटो क्लिक कर लेता है और तो और वो फोटो सोशल मीडिया पर पोस्ट कर देता है। और जब ये चीज लूशन देखता है तो उसे काफी ज्यादा गुस्सा आता है, वो जेलसी फील करता है, लेकिन वो अपने आप को कंट्रोल करता है। थोड़ी देर बाद लूशन लिन का हाथ पकड़कर उसे घर चलने के लिए कहता है, लेकिन जियान लिन का हाथ पकड़कर उसे रोक लेता है और कहता है कि मैं इसके साथ यहाँ पर डिनर करने आया हूँ, तुम होते कौन हो इसे ले जाने वाले। उसके जाने के बाद जियान लिन से पूछता है क्या तुम अभी भी उसे लाइक करती हो। दूसरी ओर बाहर लूशन आकर रुक जाता है और सोचता है कि आज चाहे जो भी हो जाए वो आज अपनी फीलिंग उसे बता कर रहेगा, इसीलिए वो वापस से रेस्टोरेंट के अंदर जाता है और उसे अपनी फीलिंग बताने से पहले वो प्रैक्टिस करता है। वो उसे सारा कुछ बताता है कि वो तो उससे भी पहले से ही उसे लाइक करता है। जब वो I love you कहता है तो सामने से दरवाजा जियान खोलता है, कहता है कि मैं जानता हूँ कि लिन मुझे लाइक नहीं करती। और यहाँ पर जियान इसे ये भी बता देता है कि उसने जो लेटर मुझे दिया था वो लेटर पूरा का पूरा खाली था। अब यहाँ पर ये अपनी फीलिंग कन्फेस करने जाता है, तभी यहाँ पर लुंग और मुफेन आ जाते हैं जो कि उन्हें बोलने से रोक देते हैं और उन्हें खींच कर अपने साथ ले जाते हैं। बाहर लूशन अपने भाई से हाथ छुड़ाता है जिसका पैर फिसलता है तो वो लिन का शर्ट पकड़ लेता है, जिससे मैंग उसकी ओर खींची चली आती है एंड then वो उसके ऊपर ही गिर जाती है। नेक्स्ट सीन में वो भी उसे किस कर लेता है एंड then ये अपनी फीलिंग कन्फेस करता है। ये बताता है कि स्कूल टाइम में मैं तुम्हें प्रपोज करने की तैयारी कर रहा था, मैंने तुम्हारे लिए लेटर भी लिखा था, लेकिन अचानक से वहाँ लिन आ गई थी एंड then मेरे हाथ से वो लेटर गिर गया था एंड then लिन ने उसे लव लेटर देकर कन्फेस किया। लिन ने देखा था कि कुछ नीचे गिरा था और उसे पैरों से छिपाने के लिए ही वो पीछे आया, लेकिन लिन ने उस चीज को रिजेक्शन समझ लिया। इनमें हम देखते हैं कि इनके एंगेजमेंट की लाइव टेलीकास्ट होने वाली होती है। तभी लूशन को लियून का मैसेज आता है एंड वो उससे मिलने के लिए उसके रूम जाता है। वहाँ पर वो क्रिमिनल पहले से ही छुपा हुआ था। उसकी गर्दन पर वो किसी तरह का इंजेक्शन मार देता है, जिसकी वजह से वो कुछ टाइम में बेहोश होने वाला था। लूशन उसे चाकू दिखाकर नॉकडाउन कर लेता है। क्रिमिनल कहता है कि लिन का एक प्रैक्टिकल एग्जाम है ना, उसके कॉलेज में एक बहुत ही बड़ा कोल्ड स्टोरेज है, माइनस ट्वेंटी टेम्परेचर में एक इंसान सिर्फ आधे घंटे तक ही जिंदा रह सकता है। एंड then हम कॉलेज का सीन देखते हैं कि लैब असिस्टेंट लिन को कुछ काम के लिए बुलाता है एंड then वो उसे वहाँ पर लॉक कर देता है। क्रिमिनल कहता है कि तुम अभी जाकर उसे बचा तो नहीं पाओगे क्योंकि कॉलेज काफी दूर है, तुम्हारी हालत भी सही नहीं है, लेकिन वो अपने आप को जगाए रखने के लिए अपने हाथ पर कट मार लेता है एंड क्रिमिनल पर अटैक करके लिन के कॉलेज की ओर निकल जाता है। जाने से पहले मिंग को कॉल करके वहाँ जाने के लिए कह देता है। मिंग सिक्योरिटी को लेकर वहाँ पहुँच जाती है। थोड़ी देर में लूशन भी पहुँच जाता है। यहाँ जब वो आता है तो हम देखते हैं कि उसकी तबीयत काफी ज्यादा बिगड़ चुकी होती है। नेक्स्ट सीन में जब इसे होश आता है तो उसकी दोस्त उसे बचाती है कि किस तरह से लूशन ने तुम्हें बचाया। नेक्स्ट सीन में हम लूशन को देखते हैं जो कि उस लैब असिस्टेंट को पकड़ लेता है और उस क्रिमिनल के गवाही लेकर उसके हवाले कर देता है। वेल हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं कि इनकी लाइव एंगेजमेंट थी, जहाँ पर ना आने की वजह से मीडिया वाले काफी तरह के सवाल जवाब कर रहे होते हैं। हम लिन और लूशन को देखते हैं जो कि एक दूसरे से बातचीत कर रहे होते हैं। लिन लूशन से हाथ में देखकर कहती है कि तुम्हें अपना ख्याल रखना चाहिए ना। ये कहता है हड़बड़ी में मैं आ रहा था तो मेरे हाथ में चोट लग गया। एंड then ये इसे कहती है कहीं तुम मुझसे लाइक तो नहीं करते। ये कहता है मेरा छोड़ो, तुम बताओ कहीं तुम मुझे लाइक तो नहीं करती। ये दोनों लोग ऐसे लड़ने लग जाते हैं कि पहले तुम बताओ पहले तुम बताओ, लेकिन then ये इसे किस करती है, जिसके बाद लूशन की हार्ट बीट तेज हो जाती है एंड then लूशन भी इसे किस करता है, जिसके बाद ये दोनों लोग अपनी फीलिंग कन्फेस करते हैं। फाइनली दोनों लोग एक दूसरे को किस करने वाले होते हैं, लेकिन तभी लिन की फ्रेंड आ जाती है और कहती है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस वाले बवाल कर रहे हैं, अगर जाकर उन्होंने जवाब नहीं दिया तो न जाने वो लोग क्या कर बैठेंगे। अब ये लोग बाहर आते हैं तो प्रेस कॉन्फ्रेंस वाले सवाल करते हैं कि कहीं आप लोग फेक रिलेशनशिप में तो नहीं है, आप लोगों को यहाँ आने में इतनी देर कैसे हो गई। ये तो तबीयत खराब होने का बहाना कर देती है। एक तरफ क्रिमिनल बचकर निकल रहा था, लेकिन लूफेन उसे पकड़ लेता है तो क्रिमिनल कहता है कि अभी तो शो शुरू होगा। अब सारे मीडिया वालों के फोन में एक फोटो चली जाती है जब लूशन लियोन के रूम में आया था। अब रिपोर्टर्स की तो आदत ही है बात की बतंगड़ बनाना, तो ये लोग सवाल जवाब करने लग जाते हैं कि आप लियोन के रूम में क्या करने गए थे, आप उन्हें इस तरह से पर्सनली क्यों मिलने जाओगे, आप दोनों को क्या काम था। ये लोग अपने सवाल का जवाब लेने के लिए लियोन के पास जाते हैं, लेकिन लियोन तो यहाँ पर मरी हुई मिलती है और लैपटॉप में लिखा हुआ होता है कि मैंने तुम दोनों की वजह से अपनी जान दी है। दरअसल ये सब क्रिमिनल ने किया हुआ होता है। रिपोर्टर आकर सभी को बताती है कि लियोन तो मर चुकी है और उसने लैपटॉप पर इन दोनों का नाम लिखा है। लूफोन अपने भाई और लिन को यहाँ से निकलने के लिए कहता है। इन सब अफवाहों की वजह से लूशन की कंपनी को काफी ज्यादा नुकसान पहुंचता है, इसीलिए उनकी पोजीशन से रिजाइन देने के लिए कहता है और अपने भाई को प्रेसिडेंट बना देता है। नेक्स्ट सीन में हम लिन और लूशन को साथ में देखते हैं। ये दोनों एक दूसरे को तसल्ली दे रहे होते हैं कि चाहे कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम आ जाए, हम दोनों एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे और हमेशा इसी तरह से साथ रहेंगे। धीरे धीरे करके लोग इनके अपार्टमेंट में अटैक करने के लिए आ रहे होते हैं और लोग इनसे नफरत करे जा रहे होते हैं, क्योंकि सभी को लग रहा होता है कि लियोन ने इन दोनों की वजह से अपनी जान दे दी। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि लिन का बर्थडे सेलिब्रेट कर लूशन का भाई लेने के लिए केक लेकर आता है, लेकिन वो केक गिरकर खराब हो जाता है। इस वजह से लू फैन उसी रेस्टोरेंट में लेकर आता है बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए, लेकिन यहाँ पर लोग उनसे नफरत करते हैं और केक पर वो लोग बर्थडे की जगह डेथ डे लिख कर दे देते हैं। रास्ते में ये लोग बन लेकर अपना बर्थडे मनाते हैं। इसे विश मांगने के लिए कहती है तो ये कहता है कि मेरी अब कोई विश नहीं है, तो मेरी विश थी जो कि पूरी हो चुकी है। अब नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि वो जो क्रिमिनल होता है अभी भी लियोन का फोन यूज कर रहा होता है और तभी लियोन के फोन पर एक मैसेज आता है कि आपका पार्सल डिलीवर होने वाला है और वो पार्सल लूशन के पास डिलीवर होने वाला है। क्रिमिनल समझ जाता है कि जरूर लियोन ने इन लोगों के लिए कोई सबूत छोड़ा हुआ है। ये पार्सल जब लूशन और लिन देखते हैं तो इसमें वही रिकॉर्डिंग होती है जो कि लियोन ने की हुई होती है। इस रिकॉर्डिंग में वो सारी चीजें होती है जो कि उस क्रिमिनल को जेल पहुंचाने के लिए काफी होती है। लियोन ने सारी चीजें बताई होती है कि उसने कैसे कैसे इसे ब्लैकमेल करा और तो और लिन और लूशन कितने अच्छे इंसान हैं, उन लोगों ने मेरी कितनी हेल्प करी, मुझे कितना सपोर्ट करा और मैं उन्हें हमेशा परेशान करती रही, मैं हमेशा उन लोगों के बीच आती रही। इसके बाद ये लोग इस पेन ड्राइव को पुलिस को देने जाने के लिए निकलते हैं, लेकिन जब ये लोग पार्किंग में आते हैं तो जो क्रिमिनल होता है वो लूफन को मारकर किडनैप कर लेता है और कार में खुद बैठ जाता है। पेन ड्राइव भी तोड़ देता है और क्रिमिनल उसे मारने जा रहा होता है। ये कहती है कि उस पेन ड्राइव में तो वो वीडियो था ही नहीं, पेन ड्राइव तो लूशन के पास है। क्रिमिनल उसे कॉल करके वो पेन ड्राइव लाने के लिए कहता है, वरना वो लिन को मार देगा। तो जाता है, लेकिन इसके पास कोई वीडियो पेन ड्राइव नहीं होता क्योंकि वो तो डिस्ट्रॉय हो चुका होता है। ये क्रिमिनल का दिमाग खराब हो रहा होता है और कहता है जल्दी से वीडियो दिखाओ, लेकिन तभी ये लिन के गले पर चाकू रखता है, जिसके बाद लूशन को काफी गुस्सा आता है और वो क्रिमिनल को मारने के लिए उठ जाता है। इन दोनों में हाथापाई होती है और जो क्रिमिनल होता है वो लिन को मारने जा रहा होता है, लेकिन लूशन बीच में आ जाता है और वो चाकू लूशन को लग जाती है और तभी पुलिस यहाँ आ जाते हैं और ये क्रिमिनल अरेस्ट हो जाता है। नेक्स्ट सीन में वो हॉस्पिटल में आंखें खोलता है और ये दोनों फिर से अपने प्यार का इजहार करते हैं। इन दोनों की किस होने जा रही होती है, लेकिन तभी जियाना कर इन्हें डिस्टर्ब कर देता है। लेकिन अब तो लूशन खुल्लम खुल्ला प्यार करने लग जाता है। उसके जाने के बाद ये लोग फिर से किस करने जाते हैं, लेकिन इस बार लिन के फोन पर कॉल आता है और इसे पता चलता है कि when when को होश आ गया है। ये अपने फ्रेंड को फटाफट से जाकर ये खुशखबरी देती है। वेल, जब ये घर आती है तो फाइनली इन दोनों को थोड़ा रोमांस करने का टाइम मिलता है। इसके बाद कुछ दिनों बाद इनकी वेडिंग सेरेमनी दिखाई जाती है, जहां फाइनली सारे कस्में वादे करने के बाद इनकी शादी कंप्लीट होती है। लू फैन भी अपने दिल की बात मैंग को बता देता है कि मैं तुम्हें लाइक करता हूँ, तो मैंग भी उसका हाथ पकड़ लेती है। एंड कहती है कि वो भी उसे लाइक करती है और इन दोनों के किस के साथ इस ड्रामा की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye and thank you for watching.